हे गाइस तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले Zee5 ओरिजिनल का शो murshid देख के खत्म करा और सच बताऊँ यार, ये शो भी मुझे बिलो एवरेज लगा। मतलब सच में यार, इस वीकेंड में क्या क्या देखना पड़ रहा है, मतलब सच में यार मेरा सर दुखने लग गया। इतना ख़राब, इतना बिलो एवरेज कंटेंट इस वीकेंड रिलीज़ हुआ है, जिसके लिए सच में बुरा लग रहा है यार। मतलब हम कंटेंट लवर्स के लिए क्या ही आया है इस वीकेंड में, कुछ भी नहीं। बात करूँ इसकी कहानी की, तो ये कहानी murshid नाम के एक गैंगस्टर की, जो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में एक काफ़ी काले धंधे करता है, लेकिन वो अब सुधर चुका है और अभी वो वापस आया है अपने छोटे बेटे के कारण। अब उसका बेटा ने क्या हरकत करी है, क्यों वो वापस आ रहा है, ये सब सब जानने के लिए तो आपको ये शो देखना पड़ेगा। अगर मैं इसकी स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस सीरीज़ का स्क्रीन प्ले जो है वो बिलो एवरेज लगा है, क्योंकि जिस तरह से ये शो स्टार्ट होता है, अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करता है, हमें कैरेक्टर के साथ इंट्रोड्यूस कराया जाता है, बताया जाता है ये कैरेक्टर्स किस तरह के सिचुएशन में क्या कुछ कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं देखी दिखाई सी लगती है। ऐसा फील ही नहीं होता है कि हम कुछ नया कुछ अलग देख रहे हैं। डेफिनेटली एक छोटी सी चीज़ है जो हमें डिफरेंट देखने को मिलती है, लेकिन वो ऐसी नहीं है जिसके कारण आपका एक्साइटमेंट बढ़ जाए, आप इन्वेस्ट हो जाओ, ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं होता है, जो कि काफ़ी बुरी बात है। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स की, तो किसी भी कैरेक्टर में इतनी जान नहीं है कि हम किसी भी कैरेक्टर के साथ पूरी तरह से कनेक्ट हो पाए। जो कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स थे वो भी कहीं ना कहीं से देखे दिखाए से लग रहे थे। इसी कारण से जो ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं वो भी आप काफ़ी आराम से प्रेडिक्ट कर पाते हो, आप पहले से समझ जाते हो कि आगे जाके क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि कुछ नया देखने को आपको मिलता ही नहीं है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बुरी बात थी। और भी काफ़ी सारी चीज़ें जिन पे बात की जा सकती है, जिनकी बुराई की जा सकती है, लेकिन अगर मैं उन चीज़ों पर बात करने गया तो स्पॉइलर दे बैठूंगा, जो कि मैं देना नहीं चाहता, इसलिए मैं उन चीज़ों पर बात नहीं कर रहा हूँ। बात करूँ एक्टर्स की परफॉर्मेंस की, तो ये इस सीरीज़ की मेजर हाईलाइट है और सच में ये शो सिर्फ इसी चीज़ के कारण आप पूरा देख पाते हो, क्योंकि सच में सभी एक्टर्स का काम काफ़ी अच्छा है। फिर चाहे आप किसी की बात करो, पर्सनली मुझे सभी एक्टर्स का काम पसंद आया है। जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन ठीक ठाक है, मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा बेहतर होना चाहिए था। डायरेक्टर को ज़्यादा बुरा इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑन पेपर ये सीरीज़ इतनी ख़राब थी कि आप डायरेक्टर को कितनी ही गालियाँ दे दो, अगर ये राइटिंग लेवल पे ये सीरीज़ में कुछ जान नहीं है तो आप डायरेक्टर से क्या उम्मीद करोगे कि वो एक मास्टरपीस बना दे? ऐसा नहीं होता है। एक अच्छा डायरेक्शन तभी आपको देखने को मिलता है जब एक अच्छी कहानी लिखी जाती है, जो कि आप काफ़ी सारी मूवीज़ में समझ भी सकते हो कि अगर एक मान लो कबीर खान की आप एग्जांपल ले लो, कबीर खान ने बजरंगी भाईजान बनाई जो कि कितनी ज़बरदस्त मूवी थी, उन्होंने वहीं फैंटम भी बनाई है, जिसके बारे में ना ही बोले तो ज़्यादा बेहतर है। तो एक अच्छा डायरेक्शन तभी कहलाया जा सकता है जब एक अच्छी कहानी उसके पास हो। और ये मूवी की, ये सीरीज़ की जो कहानी थी वो ऑन पेपर ही काफ़ी ख़राब थी। जो एडिटिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर होनी चाहिए थी। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो भी ठीक ठाक ही है, मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा बेहतर होनी चाहिए थी। लेकिन आप क्या ही बोलूँ, Zee5 से आप कितनी ही उम्मीदें करोगे। अगर आपने बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगा के बैठी है तो आप गलत ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे हो। तो प्रोडक्शन क्वालिटी से तो वैसे भी मुझे कोई उम्मीदें थी नहीं, इसी कारण से मैं उससे डिसअपॉइंट भी नहीं हुआ। तो ओवरऑल मुझे तो ये शो कुछ खास पसंद नहीं आया है। मेरे हिसाब से ये show completely waste of time है। अगर फिर भी आप ये शो देखना चाहते हो तो आपको कौन ही रोक सकता है। और अगर आप लोगों ने ये शो देख लिया तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये शो कैसा लगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।